सो भाइयों, आपका स्वागत है Normy Pankaj में। यस, Normy Wrestling तो ये है नहीं, तो Normy Pankaj में आपका स्वागत है। और इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं मेरे WWE STORY टाइम के बारे में। यस, WWE से रिलेटेड मेरी भी बहुत सारी स्टोरीज़ है, तो उन स्टोरीज़ को मैंने शेयर भी किया है पहले भी। अगर आपने फर्स्ट वाली वीडियो इस चैनल की चेकआउट नहीं की है तो जाके ज़रूर चेकआउट कर लेना। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो है जो कि मेरा एक्सपीरियंस WWE के साथ में और मेरा एक्सपीरियंस WWE को देखने को लेकर कैसा है आपको उस वीडियो के अंदर पता चल जाएगा, क्योंकि मैं एक्सट्रीम वाला WWE का फ़ैन हूँ, तो डेफिनेटली आपको वहाँ पर उस वीडियो के अंदर पता चल जाएगा। वेल, लेट्स स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और इस चैनल पे अगर जो भी नया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको यहाँ पे WWE से रिलेटेड और WWE से हट के और लाइव स्ट्रीम काफ़ी कुछ यहाँ पर इस चैनल पे मिलता है Normy Pankaj की तरफ से, तो डेफिनेटली इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं और मेरे स्टोरी की तरफ आते हैं। तो जैसा कि आप लोग को पता ही होगा, WWE का हर एक फ़ैन कभी ना कभी WWE का मूव ट्राई किया होता है, चाहे वो WWE का फ़ैन कितना भी छोटा हो, चाहे वो WWE का फ़ैन कितना भी जवान हो, या फिर चाहे वो WWE का फ़ैन कितना भी बूढ़ा हो। मे भी क्या पता बूढ़े लोग ने भी ट्राई किया होगा। तो मतलब WWE के मूव सभी लोग ट्राई करते हैं, इतना तो कंफर्म है। और हम लोगों ने ट्राई कर रखा है सुपरमैन पंच, स्पीयर। वैसे 2016 के टाइम पे मोस्ट ऑफ दी बंदे 2015 2016 के टाइम पे Roman Reigns का मूव तो बहुत ही लोगों ने ट्राई किया है, स्पेशली सुपरमैन पंच और स्पीयर। वैसे आप लोगों में से अगर कोई वो एक बंदा होगा जिसने WWE का फैन रहकर भी ये सारे मूव्स ट्राई नहीं किए, तो भाई क्या किया है तुमने? कुछ भी नहीं किया, फिर तो ट्राई करो, मतलब ड्रोन ट्राई होम, ऐसा तो हमें यहाँ पर WWE जो कि कहते हुए दिखाई देती है, लेकिन मोस्ट ऑफ द पीपल वो रूल ब्रेक कर देते हैं। और स्पेशली ये वीडियो देखने के बाद तो सच में ट्राई मत करने लग जाना, क्या पता हाथ पैर टूट जाए और फिर मुझे बोल दो कि भाई इसी बंदे ने बोला था ट्राई करने के लिए। प्लीज़ ट्राई मत करना, क्योंकि वो लोग के पास सेफ्टी रहती है, रिंग रहता है, हम लोग के पास क्या रहता है, गद्दा। सॉरी, वैसे कुछ ज़्यादा ही ऑफ टॉपिक यहाँ पर जा रहा हूँ। तो यहाँ पर शुरुआत करते हैं मेरे स्टोरी के बारे में। तो स्टोरी शुरुआत होती है टेंथ क्लास में। तो टेंथ क्लास में यहाँ पर मैं काफ़ी खतरनाक वाला फ़ैन था WWE का, स्टिल अभी भी हूँ, तभी तो मैं Normy Wrestling का यहाँ पर चैनल चला रहा हूँ। तो टेंथ की बात है, टेंथ में स्टोरी ये शुरू होती है। सो टेंथ का जो मेरा फ्रेंड सर्कल था, उस फ्रेंड सर्कल के अंदर बहुत सारे दोस्त मेरे ऐसे थे जो कि WWE देखना काफ़ी ज़्यादा पसंद करते थे और जो कि वीकली बेसिस पे भी देखते थे और जिनको WWE देखना पसंद आता था। और मेरे कुछ ऐसे भी दोस्त थे जिनको तो अजीबो गरीब शौक लग गए थे, जो कि टेंथ का बात है तो भाई बहुत सारे अजीबो गरीब वहाँ पर शौक भी लग जाते हैं, तो कुछ को तो ऐसे शौक लग गए थे। लेकिन हम लोग भाई थे पक्के वाले WWE फैंस। तो हम लोग क्या करते थे, जब भी क्लास या कॉलेज में मिलते थे इकट्ठा, कॉलेज तो नहीं था स्कूल था, तो स्कूल में हम लोग जब भी मिलते थे इकट्ठा होते थे तो WWE को लेकर काफ़ी ज़्यादा बातें किया करते थे कि आज के शो के अंदर क्या देखने को मिला, उस पेपर व्यू के अंदर क्या देखने को मिला। सो इन्हीं सारी थिंग्स को लेकर डिस्कस किया करते थे कि हमें WWE के अंदर क्या कुछ देखने को मिला।
तो एक दिन पहले हमें देखने को मिला था द शील्ड का रियूनियन। यस, आप लोग को डेट अगर पता ही होगा, आई थिंक मुझे लगता है कि यही कुछ महीना चल रहा था जहाँ पे हमें द शील्ड का रियूनियन देखने को मिला था 2017 के अंदर। तो द शील्ड का हमें देखने को मिला था रियूनियन। सो जिस दिन हमें द शील्ड का रियूनियन देखने को मिला था, द शील्ड के रियूनियन के दिन शाम को ही जो हमारा क्लास था, कोचिंग क्लासेस कह सकते हैं, तो क्लास के अंदर हम सभी फ्रेंड्स जो कि इकट्ठा होते हैं WWE को लेकर बातें करते हैं कि आज हमें क्या कुछ देखने को मिला था, जहाँ पर हमें द शील्ड का रियूनियन देखने को मिला था। उन सारी बातों को सुनकर जितने भी दोस्त थे सभी काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से जोश में आ गए। हाँ, सभी के सभी जोश में आ गए थे और इतने जोश में आ गए कि क्लास छूटने के बाद तो भाई पता नहीं किस बंदे को सब लोग देख रहे थे कि आज तो कुछ ना कुछ तो करेंगे, द शील्ड भाई रियूनियन हुई है, कुछ ना कुछ तो करना ही है। तो यहाँ पर क्या काम किया कि भाई एक दूसरे से बात करते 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 उठा लिया मेरे दोस्त को <laughs> सबने, और सबने उठाने के बाद तो भाई अभी इकट्ठा तो हुए सभी के सभी द शील्ड का पावर बॉम्ब देने के लिए। तो इसमें तो सब लोग टांग हाथ पकड़ रहे हैं, मैं पकड़ लिया उसका पैर, और पैर पकड़ने के बाद जो हमने द शील्ड का पावर बॉम्ब ट्राई किया भाई साहब, वो बंदा गिरा नीचे रोड पे और सामने से हमारे जा रहे थे टीचर, और टीचर के सामने हम लोग द शील्ड का पावर बॉम्ब दे रहे हैं। वैसे द शील्ड के अंदर तो हमें सिर्फ तीन ही लोग देखने को मिलते थे, लेकिन हम लोग वहाँ पे थे पांच लोग, जहाँ पे एक को पावर बॉम्ब दे रहे थे और चार लोग तो यहाँ पर सपोर्ट कर रहे थे पावर बॉम्ब देने में, जिसमें से मैं भी था और मेरे दोस्त लोग सभी लोग मिलकर एक दोस्त को पावर बॉम्ब दे रहे थे द शील्ड का। और द शील्ड का जो पावर बॉम्ब दिया, क्योंकि हमारा लक तो इतना बेकार है कि सामने टीचर आ गया उसी टाइम पर, और टीचर ने देख लिया हम लोग को शील्ड का पावर बॉम्ब देते हुए, और द शील्ड का जैसे ही पावर बॉम्ब दिया, उस बंदे को उठाने की जगह टीचर को देख के तीन बंदे गायब, पता नहीं कहाँ चले गए भाई। मतलब वहाँ पे गली रास्ता कुछ दिखाई नहीं दिया, लेकिन वो तीन बंदे गायब कहाँ हुए वो पता ही नहीं चला मुझे। सो सभी लोग तो गायब हो गए थे, बचा था सिर्फ मैं और मेरा दोस्त जिसको पावर बॉम्ब दिया गया था वो और मैं, हम ही दोनों सिर्फ बचे थे। वो बेचारा उठ रहा है और यहाँ पर हम दोनों सामने टीचर को देख रहे हैं। तो टीचर ने तो कुछ देखा नहीं, वहाँ से अपनी स्कूटी से चले गए। लेकिन बाद में हम लोग को रियलाइज़ हुआ कि भाई ये टीचर ने तो कुछ बोला नहीं है, लेकिन अगले दिन जो हमें क्लास देखने को मिलेगा उसमें हमें ज़रूर कुछ ना कुछ तो सुनने को मिलेगा ही, क्योंकि हमने कर दिया बहुत खतरनाक वाला काम। सो इतने खतरनाक कांड को अंजाम देने के बाद जब हम लोग दूसरे दिन जो कि क्लासेस यानी कि कोचिंग के अंदर पहुँचते हैं, तो क्लासेस के अंदर हमें ये पता चलता है कि टीचर आते हैं क्लासेस के अंदर, और टीचर आने के बाद मुझको और मेरे दोस्त को जिसको पावर बम पड़ा था उसको उठाते हैं, खड़ा करते हैं और कहते हैं कि आगे से चल के रोड पे ज़्यादा मस्ती नहीं करना और ज़्यादा जो कि एक दूसरे के साथ झगड़ा मत किया करो, नहीं तो अगली बार मैं छोड़ने वाला नहीं हूँ, क्योंकि इस बार मैं वार्निंग दे रहा हूँ। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर वार्निंग मिल जाती है। यस, वार्निंग मिलती है, क्योंकि यहाँ पर हमने फर्स्ट टाइम ऐसा कुछ किया था और इससे पहले हमने कभी भी लड़ाई नहीं की थी। तो ये एक सर को लड़ाई लगी जो कि हमने पावर बम दिया था, और यहाँ पर टीचर को भी यही दिखाई दिया था कि सिर्फ दो ही बंदे थे, यानी कि मैं था और जिसको पावर बम लगा था, हम ही दोनों थे, और इसके अलावा तो और कोई था भी नहीं, क्योंकि तीन बंदे तो पहले ही गायब हो चुके थे, पता नहीं कहाँ पे पावर बम दे के, और तीन बंदे गायब हो गए थे, फंसे मैं और मेरा दोस्त जिसको पावर बम लगा था।
तो ऐसे में तो हम लोगों ने जो कि ऑफकोर्स यहाँ पर राहत की सांस ली क्योंकि वार्निंग मिली है, और वार्निंग अगर नहीं मिली रहती तो हम लोग का काफ़ी कुछ यहाँ पर लॉस हो सकता था, बैंड बच सकती थी। जहाँ पर हो सकता था कि सर हम लोग को पहले तो खुद पीटते हैं, देन उसके बाद घर वालों को भी बता देते हैं और घर वाले हमारे साथ WWE अलग खेलते, वो बात अलग हो जाती। सो ये काफ़ी अच्छा हुआ कि टीचर ने हमें सिर्फ वार्निंग दे के बिठा दिया। और इसके बाद तो बैठने की बात आई तो भाई जो पीछे से जिस दोस्त ने साथ में पावर बॉम्ब दिया था वो बंदा पैर मार के बोल रहा है बैठ जा बैठ जा, बच गया तू। भाई उस बंदे को देख के मुझे उल्टा और अलग गुस्सा आ रहा था, मन कर रहा था इसको मैं बहुत ही खतरनाक वाला स्पीयर दे दूँ, सुपरमैन पंच दे दूँ, इसको मैं क्या से क्या ना कर दूँ। बंदा मतलब इसने भी मेरे साथ यही कांड किया है, लेकिन हमको सुनना पड़ रहा है, इसको नहीं, ये आराम कर रहा है और ये हम लोग को पीछे से बैठने को बोल रहा है। लेकिन कर भी क्या सकते थे क्योंकि हम लोग को सर की तरफ से वार्निंग मिल चुकी थी और एक बार फिर से अगर मारा मारी करते तो पता नहीं हमारे साथ क्या कुछ हो सकता था। तो डेफिनेटली यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छी खासी गई, उतनी एक्सट्रीम और उतनी बेकार भी नहीं गई। तो ये कुछ था एक्सपीरियंस WWE moves try करने का, जो कि हमने the shield power bomb try किया था। तो आप लोगों ने अपनी ज़िंदगी में और WWE के फ़ैन एज अ होकर तुमने कौन सा मूव ट्राई किया है वो भी मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बता देना, आपका क्या एक्सपीरियंस है। वैसे अगर आपको ये स्टोरी जो है वो पसंद आई है तो डेफिनेटली यार जो भी अच्छा लगा हो वो पार्ट मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। वीडियो अगर पसंद आई है सो like share सब्सक्राइब जो भी करना है कर सकते हो। ओके सो फिर मिलते हैं वैसे अगली वीडियो में, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसे बहुत ही अच्छे खासे और भी कंटेंट देखने को मिलेंगे और स्पेशली लाइव स्ट्रीम भी देखने को मिलेगी, और देन इसके बाद और भी बहुत सारी चीज़ें आने वाली है फ्यूचर में, तो डेफिनेटली इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके सो फिर मिलते हैं वैसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।